जम्मो कश्मीर के राजोरी में जान गवाने मले शहीदों की पार्थिव देहे शुकरवार को उनके घर रवाना हो गई इस बीच उनके परिवारों से कुछ मारमिक तस्वीरे और किस्से सामने आये हैं आगरा के कैप्टन शुभम गुपता के घर यूपी के केबिनेट मंदरी योगेंदर उपाध्या पोंचे उनकी मा को पचास लाग की सरकारी मदद देते हुए उपाध्या फोटो खिचवाने लगे इस पर कैप्टन की माने भी घलते हुए कहा मेरी प्रदर्शनी इम्मत लगाओ मुझे मेरा बेटा चाहिए उसे वापस लादो हाला कि इस पर मंतरी जी के लिए फोटो खिचाना ही प्रात्मिकतार में रहा और वे शेहिद केप्टन की मां के आगे बार बार चेक ले जाते हुए फोटो खिचवाने में विएस्ट रहे उधर अलिगड के पेरा पुटर सचीन लोर की आठ दिसंबर को शादी होनी थी बारात मतुरा जानी थी और परिवार में इसकी तैयारियां चल रही थी जब मुकश्मिर के हवलदार माजित के भाई भी सेना में थे और वे भी छे साल पहले शहिद हो चुके हैं राज़ोरी में धर्मसाल के बाजीमल में 22-23 नवमर को ही मुटभेड में सेना के दो अफसरों समेट पांच जवान शवीद हो गए थे शुकरवर को इने राज़ोरी के आर्मी जनरल होस्पिटल में श्रधान जिनी दी गई इसके बाद उनकी पार्थिर्धे उनके घरों के लिए रवाना हो गई मुट बेड में लशकर के टाउप कमांडर समेट दो आतंगवाधी भी मारे गए इन में से एक इसी साल जनरी में जम्मो कश्मीर के डांगरी में हुई टार्गेट किलिंग का मास्टर माइंड था